नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है। सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और स्कोर अपना तुरंत कमेंट करके बताइए।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है स्टडी फॉर एग्जाम में। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इस सीरीज में हम लोग UPSSSC lekhpal की मैथ देख रहे हैं और आज का जो टॉपिक है वह आयत है, rectangle है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, हमारे कई पेड ग्रुप चलते हैं। अगर आप इन पेड ग्रुप को लेना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पर कॉल कर जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग आयत से रिलेटेड कुछ फैक्ट को देख लेते हैं। यह फैक्ट भी आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। चार भुजाओं से घिरी वह आकृति जिनमें आमने सामने की भुजाएं समांतर होती हैं और बराबर भी होती हैं और इसके प्रत्येक जो कोण होता है वह समकोण हो तो उसे आयत कहा जाता है। यहाँ पे एक आयत के चित्र प्रदर्शित किया गया है आप लोगों के सामने। मान लीजिए इसकी भुजा ए, बी, सी और डी है। इसमें आयत की जो विशेषताएं होती हैं वह ए डी बराबर बी सी, यह दोनों भुजा समांतर भी होंगी और बराबर भी होंगी। इसी प्रकार से ए बी जो भुजा होगी वह डी सी के समांतर भी होगी और बराबर भी होगी। आयत के दोनों विकर्ण समान होंगे। यह आपका डी सी एक विकर्ण होगा मान लीजिए यहाँ पे, और इसी प्रकार से डी बी एक विकर्ण होगा। एग्जैक्ट बन नहीं पा रहा है, आप लोग समझ लीजिए कि डी सी जो डी बी जो विकर्ण है वह ए सी को समद्विभाजित करेगा बराबर बराबर। इसमें जो कंडीशन होती है, यह जो एंगल होगा वह 90 डिग्री का नहीं होता। सम चतुर्भुज में यही एंगल आपका 90 डिग्री का होता है। आयत के जो अंतः कोण होते हैं वह समकोण होते हैं। यह सभी आपके 90 डिग्री होंगे और विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित भी करते हैं। आइए हम लोग आयत से रिलेटेड कुछ सूत्र हैं उसको हम लोग देख लेते हैं, जो आपको क्वेश्चन सॉल्व करने में आसानी प्रदान करेंगे। आयत का जो क्षेत्रफल होता है वह लंबाई गुणे चौड़ाई होता है। आयत का परिमाप दो गुणे लंबाई धन चौड़ाई होता है। इसी प्रकार से आयत का जो विकर्ण होता है वह अंडर रूट लंबाई स्क्वायर प्लस चौड़ाई स्क्वायर होता है। आइए हम लोग आयत आयत से रिलेटेड पहला प्रश्न लोग देखते हैं। यदि किसी आयत की लंबाई 10 सेंटीमीटर दी हो और चौड़ाई 20 सेंटीमीटर दी है दिया हो तो आपको आयत का परिमाप बताना है। यहाँ पे ऑप्शन दिया, आप लोग ऑप्शन पढ़ लीजिए।
आयत की जो लंबाई दी है वह 10 सेंटीमीटर दिया है और चौड़ाई आपका 20 सेंटीमीटर दिया है। तो यह 20 है तो यह भी 20 हो जाएगा और यह 10 है तो यह भी 10 हो जाएगा। परिमाप जो होता है वह सभी भुजाओं का योग होता है। तो आप अगर डायरेक्ट निकालना चाहेंगे तो 10 10 20 और 20 20 40, तो आपका 40 20 60 हो जाएगा। तो आप डायरेक्ट भी निकाल सकते हैं। अगर आप सूत्र से निकालना चाहते हैं तो आयत का जो परिमाप का जो सूत्र होता है वह आपका दो लंबाई धन चौड़ाई होता है, दो लंबाई धन चौड़ाई होता है। तो आपका लंबाई यहाँ पे 10 दिया है, 10 सेंटीमीटर, और चौड़ाई आपका 20 सेंटीमीटर दिया है। तो 20 धन 10 30 हो जाएगा और 30 का दूना आपका 60 सेंटीमीटर हो जाएगा। तो इसका जो ऑप्शन बी है वह सही हो जाएगा। आयत का जो परिमाप होता है वह दो लंबाई धन चौड़ाई होता है। लंबाई आपका 10 सेंटीमीटर और चौड़ाई 20 सेंटीमीटर दिया है तो यह 20 धन 10 30 हो जाएगा और 30 का दूना आपका 60 सेंटीमीटर हो जाएगा। आयत अगला प्रश्न हम लोग, यदि किसी आयत का परिमाप 240 सेंटीमीटर दिया है और पर और लंबाई जो है 40 सेंटीमीटर दिया है तो आपको आयत की चौड़ाई बतानी है। आप लोग ऑप्शन पढ़ लीजिए, जिसको उत्तर आ रहा है वो कमेंट बॉक्स में इसका उत्तर लिखिए। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि परिमाप बराबर होता है, परिमाप बराबर होता है दो लंबाई धन चौड़ाई होता है। परिमाप आपको 240 सेंटीमीटर दिया है और लंबाई हमें 40 सेंटीमीटर पता है और चौड़ाई को हम लोग यक्स मान लेते हैं। तो यह आपका दो से इसे कैंसिल कर देंगे तो ये आपका 120 हो जाएगा और 40 धन यक्स हो जाएगा और यक्स 40 की हम वैल्यू इधर ट्रांसफ़र कर देंगे हम लोग तो यह आपका 80 सेंटीमीटर हो जाएगा यक्स की वैल्यू। तो यह जो चौड़ाई आपको पता चल जाएगी वह 80 सेंटीमीटर आ जाएगा। तो इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। परिमाप हम लोग सूत्र लिखेंगे, परिमाप बराबर दो धन लंबाई, दो लंबाई धन चौड़ाई होता है और चौड़ाई हमें ज्ञात करनी है और लंबाई हमें 40 पता है तो यह दो सौ कैंसिल करें तो यह एक सौ बीस हो जाएगा। तो 40 धन यक्स बराबर आपका 120 हो जाएगा। तो यक्स की जो वैल्यू आपकी आ जाएगी वह 80 सेंटीमीटर आ जाएगी। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। आए अगला प्रश्न लोग, एक आयताकार मैदान की लंबाई और चौड़ाई जो अनुपात है वह चार अनुपात तीन है। यदि मैदान का क्षेत्रफल कुल 1200 स्क्वायर मीटर है तो मैदान के चारों ओर तीन बार लपेटने में कितना ताल लपेटना पड़ेगा? तो सबसे पहले हम लोग लंबाई और चौड़ाई ज्ञात करेंगे। क्षेत्रफल हमें यहाँ पे दिया गया है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आयत का जो क्षेत्रफल होता है लंबाई गुणे चौड़ाई होता है, लंबाई गुणे चौड़ाई होता है। तो यहाँ पे जो क्षेत्रफल हो जाएगा वह फोर एक्स, हम लोग एक्स मान लेते हैं, और यह थ्री एक्स हो जाएगा। क्षेत्रफल आपका बारह सौ वर्ग मीटर दिया है, लंबाई आपका फोर एक्स है और गुणे चौड़ाई तीन एक्स है। तो इसका हम जो इंटू कर देंगे तो यह आपका बारह सौ बराबर बारह एक्स स्क्वायर हो जाएगा। तो बारह से बारह कैंसिल कर दिया आपका सौ बच जाएगा और यह स्क्वायर हो जाएगा। तो हम लोग यक्स की जो वैल्यू निकालेंगे यह अंडर रूट सौ हो जाएगा और यक्स की वैल्यू आपको दस मीटर आपको पता चल जाएगी।
दस आपको पता चल जाएगी। इसकी वैल्यू हम लोग चार और तीन में रखेंगे तो चार में जब वैल्यू रखेंगे तो आपका चालीस मीटर हो जाएगा एक लंबाई, और चौड़ाई जो होगी वह तीस मीटर हो जाएगी, तीस मीटर आपकी चौड़ाई हो जाएगी। तो सबसे पहले ये आपको लंबाई चौड़ाई पता चल गया, तो हमें परिमाप ज्ञात करेंगे। पूरा परिमाप क्या होगा, तो परिमाप का जो सूत्र होता है वह आपका दो लंबाई धन चौड़ाई, ये आपका परिमाप है। तो परिमाप के लिए चालीस धन तीस आपका सत्तर और सत्तर दूनी एक सौ चालीस हो जाएगा, एक सौ चालीस मीटर आपका परिमाप हो गया। यहाँ पे कह रहा है इसे तीन बार लपेटना है, तो इसका परिमाप हम लोग निकालने के लिए इसमें तीन से गुणा कर देंगे तो यह आपका पूरा कितना तार लपेटना होगा वह पता चल जाएगा। तो ये एक सौ चालीस गुणे तीन कर देंगे हम लोग तो ये आपका चार सौ बीस मीटर पूरा आ जाएगा। तीन बार लपेटने के लिए कितना तार जरूरी होगा, तो वह चार सौ बीस मीटर आपको लपेटना होगा। यहाँ सबसे पहले यहाँ पे क्षेत्रफल दिया है तो हम लोग फोर एक्स और थ्री एक्स के रूप में देख लेंगे। तो यह बारह एक्स स्क्वायर बराबर बारह सौ हो जाएगा, तो एक्स की जो वैल्यू हमें प्राप्त होगी वह दस हमें प्राप्त होगी, दस हमें प्राप्त होगी। तो यहाँ पे दस जो वैल्यू प्राप्त होगी वह फोर एक्स और थ्री एक्स के रूप में रखेंगे तो हमें लंबाई चालीस मीटर में पता चल जाएगी और चौड़ाई आपके तीस मीटर पता चल जाएगी। और इसके बाद जो मैदान है उसका हम लोग परिमाप ज्ञात करेंगे। परिमाप जो सूत्र, परिमाप का जो सूत्र होता है आपका वह दो लंबाई धन चौड़ाई होता है। तो चौड़ाई हमें लंबाई और चौड़ाई चालीस और तीस के रूप में है और यह आपका एक सौ चालीस हो जाएगा। और इसे कहा गया है यहाँ पे तीन बार लपेटने के लिए, तो यहाँ पे हम लोग तीन से गुणा कर देंगे तो आपका चार सौ बीस मीटर आपका आ जाएगा। तो इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। एक आयत का क्षेत्रफल दो सौ चौबीस वर्ग वर्ग सेंटीमीटर दिया है और लंबाई चौड़ाई का जो अनुपात वह आठ अनुपात सात है, इसका परिमाप आपको बताना है। तो यह सबसे पहले हम लोग क्षेत्रफल का सूत्र लिखेंगे। क्षेत्रफल बराबर आपका लंबाई गुणे चौड़ाई होता है आयत का, लंबाई गुणे चौड़ाई होता है। यहाँ पे 224 वर्ग सेंटीमीटर दिया है और यहाँ पे भी ये आपका आठ एक्स हो जाएगा गुणे सात एक्स हो जाएगा। तो यह गुणा करेंगे हम लोग, आठ सत्ते छप्पन एक्स स्क्वायर हो जाएगा बराबर दो सौ चौबीस हो जाएगा। तो यह छप्पन से चार बार कैंसिल हो जाएगा और एक्स स्क्वायर हो जाएगा। एक्स की जो वैल्यू आपकी आ जाएगी वह दो आ जाएगी। दो की जो वैल्यू है हम लोग आठ और सात में रखेंगे तो हमें लंबाई जो पता चलेगी वह आठ दूनी सोलह एक्स सोलह हो जाएगी, सोलह सेंटीमीटर हो जाएगी। और चौड़ाई जो हमें पता चल जाएगी वह सात में रखेंगे तो ये आपके चौदह सेंटीमीटर हो जाएगी। तो लंबाई आपके चौदह सेंटीमीटर, सोलह सेंटीमीटर और चौड़ाई आपकी चौदह सेंटीमीटर पता चल गई। तो परिमाप ज्ञात करने के लिए जैसा कि आप जानते हैं कि परिमाप बराबर होता है वह दो लंबाई धन चौड़ाई होता है।
दो, लंबाई हमें पता है, लंबाई आपकी सोलह है और चौड़ाई आपकी चौदह है। तो सोलह और चौदह आपका तीस और तीस दूनी साठ हो जाएगा। तो ये आपका साठ सेंटीमीटर आपका परिमाप हो जाएगा। इसका जो तीसरा ऑप्शन है वह सही है। सबसे पहले हम लोग क्षेत्रफल का सूत्र रखेंगे। लंबाई गुणे चौड़ाई होता है, जैसा कि आप लोग जानते हैं आयत का क्षेत्रफल जो होता है वह लंबाई गुणे चौड़ाई होता है। क्षेत्रफल यहाँ पे दिया है 224 वर्ग सेंटीमीटर और यह आठ एक्स हो जाएगा, सात एक्स हो जाएगा, एक्स के रूप में हम लोग मान लेंगे। और इसके बाद आठ सत्ते छप्पन एक्स स्क्वायर हो जाएगा, एक्स की जो वैल्यू आ जाएगी वह दो आ जाएगी, जिसका मान हम लोग आठ और सात के रूप में रखेंगे तो हमें लंबाई जो पता होगी वह सोलह सेंटीमीटर और चौड़ाई आपकी चौदह सेंटीमीटर पता चल जाएगी। इसके बाद हम लोग परिमाप का जो सूत्र रखेंगे, दो लंबाई धन चौड़ाई रखेंगे और इसकी वैल्यू रखेंगे सोलह और चौदह आपका तीस हो जाएगा, तीस का दूना आपका साठ हो जाएगा, साठ साठ सेंटीमीटर इसका परिमाप हो जाएगा। आए अगला प्रश्न लोग। बारह मीटर लंबे एवं दस मीटर चौड़े एक हाल के चारों ओर चार मीटर बरामदा है, बरामदे का क्षेत्रफल कितना होगा आपको बताना है। इस प्रकार के प्रश्न परीक्षा में अक्सर पूछे जाते हैं और स्टूडेंट को सबसे ज़्यादा समस्या इसी प्रकार के प्रश्नों में होती है, इसीलिए यहाँ पे प्रश्न इस प्रकार के लिए गए हैं। इसका उत्तर दो प्रकार से निकाला जा सकता है, दो तरीका से। सबसे पहले जो तरीका होगा, हम लोग बाहर का जो क्षेत्रफल होगा उसमें से अंदर का जो क्षेत्रफल निकाल देंगे तो हमें बरामदे का क्षेत्रफल पता चल जाएगा। तो इसमें लंबाई जो है वो बारह मीटर दिया है, यह आपका बारह मीटर है और चौड़ाई आपका दस मीटर दिया है। तो हम लोग अंदर का क्षेत्रफल सबसे पहले निकाल लेंगे। तो आयत का जो क्षेत्रफल होता है, आयत का जो क्षेत्रफल होता है वह लंबाई गुणे चौड़ाई होता है। तो यहाँ पे बारह दिया है लंबा और दस चौड़ा, तो यह आपका एक सौ बीस वर्ग मीटर हो जाएगा अंदर का क्षेत्रफल। हम लोग बाहर का जो क्षेत्रफल निकालेंगे तो यहाँ पे दिया है चार मीटर बरामदा है, अर्थात चार मीटर इधर भी ज़्यादा होगा और चार मीटर इधर भी बड़ा होगा। तो जो लंबाई हो जाएगी तो ये आपकी बारह चार सोलह इधर हो जाएगी और चार इधर, सोलह चार बीस, तो जो टोटल लंबाई हो जाएगी वह आपका बीस मीटर हो जाएगी। इसी प्रकार से यह चारों तरफ चार चार मीटर है तो यह दस मीटर है, चार मीटर इधर हो जाएगा तो यह चौदह मीटर इधर और चार मीटर इधर, तो यह आपका अट्ठारह टोटल जो चौड़ाई हो जाएगी वह आपकी अट्ठारह हो जाएगी। तो जो क्षेत्रफल अब निकलेगा तो वह आपका बीस गुणे अट्ठारह हो जाएगा। तो लंबाई आपकी बीस मीटर हो जाएगी और चौड़ाई आपकी अट्ठारह मीटर हो जाएगी। तो जो क्षेत्रफल निकलेगा अठारह दूनी छत्तीस, वह तीन सौ साठ वर्ग मीटर हो जाएगा, वर्ग मीटर हो जाएगा। तो बाहर में से अंदर के जो क्षेत्रफल निकाल देंगे हम लोग तो हमें बरामदे का क्षेत्रफल पता चल जाएगा। तो बरामदे का जो क्षेत्रफल होगा, बरामदे का क्षेत्रफल बराबर होगा 360 माइनस एक सौ बीस बराबर आपका 240 वर्ग मीटर इस बरामदे का क्षेत्रफल होगा। सबसे पहले हम लोग बाहर का क्षेत्रफल निकालेंगे और उसमें से अंदर क्षेत्रफल घटा देंगे तो हमें बरामदे का क्षेत्रफल पता चल जाएगा। एक तो एक तरीका है, यह पहला तरीका है। हमारा जो दूसरा तरीका होगा, तरीका जो है वह डायरेक्ट सूत्र का है। डायरेक्ट सूत्र से भी हम इसे सॉल्व कर सकते हैं। बरामदे का जो क्षेत्रफल हम निकालेंगे वह है दो एक्स, एक्स जो है वह बरामदे की चौड़ाई जो दी रहती है, और इसके बाद मैदान का, मैदान की जो लंबाई है वह ए और मैदान की चौड़ाई बी। अगर बरामदा अंदर है तो माइनस हम लोग लेंगे, अगर बरामदा बाहर है तो हम लोग प्लस लेंगे। और इसके बाद टू एक्स, एक्स यहाँ पर फिर वही आपकी बरामदे की चौड़ाई दी है। इसको हम लोग इम्प्लीमेंट करते हैं, इससे जो सूत्र है वह आप लोगों को याद हो जाएगा। यहाँ पे एक्स जो वैल्यू दी है वह चार मीटर है, तो चार दूनी आप आठ हो जाएगा। लंबाई जो है आपकी बारह मीटर है, बारह धन दस, और यहाँ पे दिया है बरामदा बाहर है, अर्थात हम लोग प्लस करेंगे, और दो गुणे चार दिया है आठ हो जाएगा। और यहाँ पे टोटल हम लोग करेंगे आठ, बारह दस बाईस और बाईस आठ तीस, आपका तीस और तीस आठ चौबीस, ये आपका दो सौ चालीस वर्ग मीटर जो आ जाएगा वह बरामदे का क्षेत्रफल आ जाएगा। जो इसका पहला ऑप्शन है वह सही हो जाएगा। इससे रिलेटेड एक प्रश्न और लिया गया है, आप लोग उसको भी देखिए। किसी आयताकार मैदान की लंबाई 112 मीटर है और चौड़ाई 78 मीटर है। इस मैदान के अंदर ढाई मीटर चौड़ा कंकड़ का रास्ता है और इस कंकड़ का क्षेत्रफल कितना होगा और दो रुपये प्रति वर्ग मीटर की दर से इसे बनाने को कितनी लागत आएगी, वह भी आपको बताना है। इसमें हम लोग डायरेक्ट जो सूत्र है उसका इम्प्लीमेंट करेंगे, सॉल्व करेंगे कि रास्ते का जो क्षेत्रफल होगा वह आपका two x A plus B, यहाँ पे हम लोग माइनस लेंगे क्योंकि यह जो रास्ता है वह अंदर की तरफ बना है, माइनस टू एक्स हो जाएगा। तो जैसा कि आप जानते हैं कि एक्स की जो वैल्यू यहाँ पे दिया है वो ढाई मीटर है, तो ढाई दो गुणे दो दशमलव पाँच, ए ए की वैल्यू आपका एक सौ बारह मीटर है और धन बी अठहत्तर मीटर है, माइनस टू एक्स यहाँ पे फिर दो दशमलव पाँच हो जाएगा, दो दशमलव पाँच हो जाएगा आपका यह पाँच, और यह टोटल आप करेंगे तो आपका एक सौ पचासी आ जाएगा, एक सौ पचासी। और इसका जब गुणा करेंगे पाँच पच्चीस पच्चीस और अठारह पच्चीस नब्बे, नब्बे नौ सौ पच्चीस वर्ग मीटर जो है इसका क्षेत्रफल आ जाएगा रास्ते का। यहाँ पे बोला जा रहा है कि दो वर्ग मीटर, दो रुपये प्रति वर्ग मीटर की दर से इसे बनाने कुल लागत कितनी आएगी, तो जो लागत आएगी आपकी वह दर गुणे क्षेत्रफल हो जाएगा, दर गुणे क्षेत्रफल हो जाएगा। दर आपकी दो है और क्षेत्रफल आपका 925 है और टोटल हम लोग गुणा करेंगे तो ये आपका अट्ठारह सौ पचास रुपये आ जाएगा इसका कुल टोटल रुपये है। तो इसका जो ऑप्शन डी है वह सही हो जाएगा। तीन मीटर और चार मीटर चौड़े आयताकार पार्क के अंदर स्थित रास्ते का क्षेत्रफल साठ वर्ग मीटर है, तो रास्ते की चौड़ाई कितनी होगी? आयत का सबसे अच्छा क्वेश्चन है, इसमें आपको क्षेत्रफल दे दिया जाता है और आपको रास्ते की चौड़ाई ज्ञात करनी है। तो सबसे पहले हम लोग इसका जो सूत्र है उसको हम रखेंगे। क्षेत्रफल two x A plus B minus हम लोग यहाँ पर रखेंगे क्योंकि अंदर तरफ है और आपका टू एक्स हो जाएगा। क्षेत्रफल हमें पता है साठ वर्ग मीटर है, साठ हम लोग रखेंगे। टू एक्स, एक्स की वैल्यू हमें पता नहीं है, यही ज्ञात करनी है हम लोगों को। ए की वैल्यू तीन दिया है, बी की वैल्यू चार दिया है, माइनस आपका टू एक्स हो जाएगा। यह दो से इसे कैंसिल कर देंगे तो यह आपका तीस बराबर यह चार तीन सात, ये आपका सात एक्स हो जाएगा और माइनस टू एक्स स्क्वायर हो जाएगा। तो हम लोग पक्षांतर करेंगे तो आपका two x square minus seven x minus तीस हो जाएगा। तो इसका हम लोग सरल सरलीकरण करेंगे इसका, तो आपका तीस दूनी साठ और बारह पच्चीस साठ, तो ये आपका टू एक्स स्क्वायर माइनस बारह एक्स प्लस फाइव एक्स माइनस तीस हो जाएगा। और इसके बाद हम लोग टू एक्स कॉमन ले लेंगे तो आपका एक्स माइनस छः हो जाएगा और प्लस पाँच हम लोग इधर कॉमन लेंगे तो एक्स माइनस छः हो जाएगा। तो आप तो हम लोग एक्स माइनस छः बराबर आपको जीरो रखेंगे तो एक्स की जो वैल्यू आ जाएगी वह छः आ जाएगी, छः मीटर। तो इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। सबसे पहले हम लोग क्षेत्रफल का जो सूत्र रखेंगे रास्ते का, तो रास्ते का जो क्षेत्रफल होता है वह two x A plus B minus two x, क्योंकि माइनस हम लोग यहाँ पे इसलिए रखेंगे क्योंकि यह अंदर की तरफ रास्ता बना हुआ है और क्षेत्रफल हमें साठ दिया है और तीन मीटर लंबाई दिया है और चार मीटर आपकी चौड़ाई दिया है। तो इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो ये आपकी एक्स जो वैल्यू आ जाएगी वह छः मीटर आ जाएगी। तो रास्ते की जो चौड़ाई है वह छः मीटर आ जाएगी। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक कर सकते हैं, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो को पूरा देखने धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।